दोस्तों, आज से कुछ दिनों पहले मैंने एक horror mystery thriller Thai horror movie को देखा था, जिसका कॉन्सेप्ट मुझे बहुत ज़्यादा अलग लगा। जिस मूवी की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम है cadaver और ये मूवी 2006 में रिलीज़ हुई थी। आईएमडीबी ने इसे 5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग्स दी है और ये मूवी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। ये मूवी फोकस करती है एक मेडिकल स्टूडेंट पे जिसके साथ कुछ हॉन्टिंग्स होना स्टार्ट हो जाती है। वो हॉन्टिंग्स cadaver से रिलेटेड होती हैं और जिन लोगों को cadaver का मतलब नहीं पता उन्हें मैं बताना चाहूँगा कि एक इंसान की लाश को साइंस की भाषा में cadaver बोलते हैं। आप लोग अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम cadaver मूवी को समझते हुए इसके बारे में कुछ बातें करने जा रहे हैं। और अब हम इसी के साथ चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी शुरू होती है और हम माई नाम की एक लड़की को देख पाते हैं जिसे रात के टाइम एक बुरा सपना आता है। अगले दिन सुबह माई सोकर उठती है और हमें पता चलता है कि माई अपनी दादी के साथ रहती है और वो एक मेडिकल स्टूडेंट है। अब जब माई अपनी दादी से बात करती है तो उसे पता चलता है कि नोई नाम की एक लड़की उसके घर में किराए पे रहने के लिए आई है। माई अब कॉलेज के लिए निकल जाती है और वो रास्ते में एक फूलों का गजरा खरीदती है। सीन माई के कॉलेज में जाता है जहाँ पे हम देखते हैं प्रोफेसर प्रतीक को, जो छोटे स्कूल के बच्चों को cadaver की नॉलेज दे रहा था। अब हमें माई और उसके दोस्तों को दिखाते हैं जिनके सामने से एक cadaver को ले जाया जाता है और माई उस cadaver को देखकर बिल्कुल खुश नहीं होती। थोड़ी देर बाद माई की क्लास शुरू होती है और हमें पता चलता है कि आज से माई को क्लास में ऑटोप्सी करना सिखाया जाएगा, वो भी असली cadaver का यूज़ करके। क्लास के अंदर बच्चों के ग्रुप्स बना दिए जाते हैं और हर एक ग्रुप को एक cadaver दे दिया जाता है। सारे बच्चे सबसे पहले cadaver के ऊपर फूलों के गजरे रखते हैं और आत्माओं की शांति के लिए प्रे करते हैं और फिर एक प्रोफेसर बच्चों को समझाता है कि मेडिकल स्कूल के cadaver आखिर सड़ते क्यों नहीं हैं। कुछ देर बाद प्रोफेसर प्रतीक वहां पे आता है और वो ही असल में बच्चों को ऑटोप्सी सिखाने वाला था। अब प्रोफेसर प्रतीक सबसे पहले बच्चों को cadaver को टच करने के लिए बोलता है ताकि बच्चों को आगे डर ना लगे। अब सारे बच्चे cadaver को टच करना स्टार्ट कर देते हैं और cadaver को टच करते वक्त माई का एक दोस्त cadaver का हाथ उभार देता है और माई को वो बहुत ज़्यादा डरावना लगता है। माई अपनी आंखें बंद करके cadaver के हाथ को फिर से ढक देती है, पर वो अनजाने में cadaver का मुंह उभार देती है। अब जैसे ही माई अपनी आंखें खोलती है वो देखती है कि cadaver ने भी अपनी आंखें खोल ली हैं और वो cadaver अचानक ही माई पे हमला कर देता है और माई डर के मारे बेहोश हो जाती है।
कुछ देर बाद माई को नर्सिंग रूम में होश आता है और वो देखती है कि एक और लड़की नर्सिंग रूम में लेटी हुई है। वो लड़की माई की तरफ देखती है और तभी प्रोफेसर प्रतीक माई के हालचाल लेने वहाँ पे आ जाता है। माई थोड़ी देर प्रोफेसर प्रतीक से बात करती है, पर जब वो दोबारा उस लड़की की तरफ देखती है तो उसके होश उड़ जाते हैं, क्योंकि उसे पता चलता है कि जिस बेड पे वो लेटी हुई है वही असल में कमरे का आखिरी बिस्तर है। ये देखकर माई डर जाती है और वो तुरंत ही वहाँ से भाग जाती है। स्कूल से निकलकर माई अपनी दोस्त जैन को फ़ोन लगाती है और उसे सब कुछ बताती है, पर जैन को माई की बात पे यकीन नहीं होता। रात को माई घर पहुंचती है, जहां पे उसे अपनी दादी का एक लेटर मिलता है और उसे पता चलता है कि उसकी दादी कुछ दिनों के लिए घर से बाहर चली गई है। अब माई नहाती है और अपने कॉन्टैक्ट लेंस को उतारकर थोड़ा रिलैक्स करती है, पर तभी माई को एक स्पिरिट अपने कमरे के अंदर दिखाई देती है। माई की आंखें कमज़ोर होने के कारण वो ढंग से उस आत्मा को नहीं देख पाती और जैसे ही माई चश्मा लगाती है वो आत्मा वहाँ से गायब हो जाती है। अब जब रात के टाइम माई पढ़ रही होती है तो उसे अपनी पिछले साल की एक फ़ोटो मिलती है जिसमें वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ थी। सोते टाइम भी माई को नींद ढंग से नहीं आती और उसे छोटी-छोटी चीज़ों से इरिटेशन होने लगती है। अब अगले दिन प्रोफेसर प्रतीक ह्यूमन ब्रेन के बारे में बच्चों को पढ़ा रहा था और माई के दोस्त पीछे बैठ के मस्ती कर रहे थे। उसी टाइम पे माई को फिर से उस लड़की की आत्मा दिखती है जो धीरे-धीरे उसके पास आने लगती है, पर तभी प्रोफेसर की क्लास खत्म हो जाती है और माई वहाँ से भाग जाती है। इसके बाद माई को वो स्पिरिट कॉलेज के हॉल में फिर से दिखाई देती है और अब माई बुरी तरह डरने लगती है, पर तभी जेन वहाँ पे आ जाती है और वो माई को संभाल लेती है। कुछ देर बाद फिर से अटॉप्सी की क्लास स्टार्ट होती है और आज बच्चों को cadaver की छाती को काटना सीखना था। क्लास के बीच में माई को कुछ विस्परिंग सुनाई देती है और उसे ये भी लगता है कि जो cadaver टेबल पे पड़ा हुआ है वो सांसें ले रहा है। अब माई अपना हैंड ग्लव नीचे गलती से गिरा देती है और जब वो नीचे झुकती है तो उसे एक स्पिरिट के पैर दिखाई देते हैं और ऊपर की तरफ देखते ही वो डरावनी स्पिरिट माई को एक बार फिर से बुरी तरह डरा देती है। माई इतना ज़्यादा डर जाती है कि वो अपनी पीछे वाली टेबल को गिरा देती है और उस टेबल के ऊपर जो cadaver रखा हुआ था वो भी नीचे गिर जाता है। अब इतनी बड़ी गलती करने के बाद माई को हेड के पास भेज दिया जाता है, जहाँ पे माई हेड टीचर को सब कुछ बता देती है कि उसे स्कूल के अंदर आत्माएं दिख रही हैं। ये बातें सुनने के बाद हेड टीचर माई पे बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लगता है, क्योंकि साइंस की दुनिया में आत्माओं पे यकीन नहीं किया जाता। वो हेड टीचर माई को गुस्से में कॉलेज से निकालने वाला था, पर तभी वहाँ पे प्रोफेसर प्रतीक आ जाता है जो माई का साथ देता है। प्रोफेसर प्रतीक माई की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले लेता है और वो हेड टीचर को बोलता है कि माई आगे से कोई भी गलती नहीं करेगी। अब कॉलेज के बाद प्रोफेसर प्रतीक माई को घर छोड़ने के लिए जाता है, पर वो रास्ते में माई से पूछता है कि उसने नया नंबर खरीदा या फिर नहीं, और इस सवाल से हम लोग थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं। माई प्रोफेसर की बात का जवाब नहीं देती और वो गाड़ी से उतर जाती है। रात के टाइम फिर से माई पढ़ने के लिए बैठ जाती है और उसे फिर से विस्परिंग सुनाई देती है, जो इस बार एक बॉक्स के अंदर से आ रही थी। माई उस बॉक्स के अंदर चेक करती है और उसे मिलती है अपने कॉलेज की पिछले साल की ईयर बुक। उस ईयर बुक के अंदर माई निंग नाम की लड़की की फ़ोटो को घूरने लगती है और वो थोड़ी टेंशन में आ जाती है। रात को सोते वक्त माई को बार-बार उस स्पिरिट का चेहरा याद आ रहा था और तभी माई देखती है कि वो भयानक आत्मा असल में उसी के कमरे के अंदर बैठी हुई है। माई डर के मारे अपना मुंह छुपा लेती है और वो स्पिरिट माई से चिल्लाकर मदद मांगने लगती है, जिसके बाद वो स्पिरिट अपने आप गायब हो जाती है। अब अगले दिन माई ट्रैवल करके एक पुराने खाली घर में पहुंचती है, जहां पे माई को पता चलता है कि वो घर किराए के लिए अभी खाली है। माई उस घर के मैनेजर से कांटेक्ट करती है और वो उस घर के अंदर जाती है। घर के अंदर माई एक खाली कमरे के अंदर जाती है, जहाँ पे हम लोग निंग की तस्वीरों को देख पाते हैं। मतलब ये कमरा कभी निंग का हुआ करता था और माई किसी कारण से जानबूझकर इस कमरे में आई है। उस कमरे में एक बार फिर से वो आत्मा माई पे हमला कर देती है, पर माई उससे बच जाती है क्योंकि मैनेजर वहाँ पे आ जाती है। अब माई वहाँ की मैनेजर से निंग के बारे में पूछती है और हमें पता चलता है कि जो निंग थी वो माई के कॉलेज में ही पढ़ती थी, पर वो एक साल पहले गायब हो गई और उस मैनेजर के हिसाब से निंग बैंकॉक पढ़ने चली गई थी और तब से ही उसका घर खाली पड़ा है। अब इसके बाद माई उस हॉस्टल में जाती है जहाँ पे निंग कॉलेज के टाइम पर रहती थी और वहाँ के मैनेजर से माई को पता चलता है कि निंग अपने बॉयफ्रेंड के साथ एक साल पहले भाग गई थी और तब से ही वो किसी को भी नहीं मिली और उसके पेरेंट्स ने भी उसको ढूंढने की बहुत कोशिश करी, पर अब उसके पेरेंट्स ने भी निंग को ढूंढना बंद कर दिया है। उस टाइम पे माई निंग के कमरे में से उसकी और उसके बॉयफ्रेंड की एक फ़ोटो को उठाती है और हम लोग देखते हैं कि फ़ोटो में जो लड़का निंग के साथ है वही लड़का असल में एक साल पहले माई का बॉयफ्रेंड था। अब माई पिछली बातों को याद करने लगती है और सीन जाता है पास्ट में। पास्ट में हम लोगों को पता चलता है कि उस लड़के का नाम था तोस और माई तोस से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी, पर तोस एक दिन माई से ब्रेकअप कर लेता है और वो माई को बोलता है कि वो उससे बिल्कुल भी प्यार नहीं करता।
ये बात सुन के माई का दिल बुरी तरह टूट जाता है और तोस वहाँ से जाने लगता है, पर माई तोस को रोकने के चक्कर में उसे सीढ़ियों से गलती से धक्का दे देती है और तोस के सीढ़ियों से नीचे गिरते ही सीन वापस प्रेजेंट में चले जाता है। अब ये सीन देखकर इतना तो साफ हो जाता है कि पिछले साल माई के साथ कुछ कॉलेज में बहुत बड़ा हुआ था, जिसकी वजह से शायद अब वो आत्मा माई के पीछे पड़ी है। इसके बाद माई जाती है प्रोफेसर प्रतीक से मिलने के लिए और वो प्रोफेसर से पूछती है कि आखिर पिछले साल निंग के साथ क्या हुआ था। ये बात सुन के प्रोफेसर माई की बात को घुमाने की कोशिश करता है और इस सीन में हमें पता चलता है कि जो निंग थी वो माई के बॉयफ्रेंड तोस से प्यार करती थी, पर पिछले साल उसने अचानक ही स्कूल छोड़ दिया था और अब माई को लग रहा है कि असल में सच्चाई कुछ और है। प्रोफेसर माई को बोलता है कि जो भी आज तक उसने किया वो सिर्फ माई को बचाने के लिए किया और हमें ये भी पता चल जाता है कि माई प्रोफेसर प्रतीक के साथ रिलेशन में रह चुकी है। प्रोफेसर प्रतीक माई से एक बार फिर से पैचअप करने के लिए बोलता है, पर माई वहाँ से भाग जाती है। सीन वापस पास्ट में जाता है, जहाँ पे हमें पता चलता है कि तोस सीढ़ियों से गिरने के बाद बुरी तरह मारा गया था और उसी टाइम पे प्रोफेसर प्रतीक और एक सिक्योरिटी गार्ड वहाँ पे पहुँच गए थे। तोस की मौत के बाद अब माई प्रोफेसर से रो रो कर मदद मांगने लगती है और सीन फिर से प्रेजेंट में आ जाता है, जहाँ पे माई शीशे के आगे रो रही थी। अब रोते हुए माई के बाल उतर जाते हैं और हमें पता चलता है कि माई अपनी पहचान छुपाने के लिए एक साल से विग को पहन रही थी। उस रात को माई को तोस की स्पिरिट भी दिखती है और माई उससे माफ़ी मांगने लगती है और अब माई अच्छी तरह समझ चुकी थी कि शायद निंग भी मर चुकी है और उसकी मौत के पीछे प्रोफेसर प्रतीक का हाथ है। अब माई प्रोफेसर प्रतीक को फ़ोन करती है और वो उसे बोलती है कि वो जल्दी ही निंग की बॉडी को ढूंढ लेगी और फिर वो तोस और निंग का अंतिम संस्कार कर देगी ताकि उन दोनों की आत्मा को शांति मिल जाए। प्रोफेसर माई को ये सब करने से मना करता है क्योंकि ऐसा करने से पुलिस को सब कुछ पता चल जाएगा और हम लोग समझ जाते हैं कि प्रोफेसर प्रतीक ने निंग और तोस की लाशों को मेडिकल कॉलेज में cadaver के रूप में रखा हुआ है और अब बस माई को उन दोनों के cadaver को ढूंढना था। अब माई जाती है कॉलेज के डॉक्यूमेंट रूम में, जहाँ पे वो मैनेजर को अपनी बातों में फंसाकर cadaver के डॉक्यूमेंट्स को निकलवा लेती है और जैसे ही मैनेजर का ध्यान भटकता है, माई वो डॉक्यूमेंट को लेके वहाँ से भाग जाती है। माई उस डॉक्यूमेंट को टॉयलेट में बैठ के पढ़ती है, जिसमें उसे तोस और निंग दोनों के ही cadaver मिल जाते हैं। पर माई चौंक जाती है ये बात जानकर कि असल में जिस cadaver की ऑटोप्सी वो कर रही थी वो cadaver असल में निंग का ही था। अब तुरंत ही माई अपनी ऑटोप्सी क्लास में जाती है, जहाँ पे वो देखती है कि निंग के cadaver को कोई वहाँ से ले गया है और तभी माई कुछ लोगों को देखती है जो एक cadaver को ले जा रहे थे।
Mai को लगता है कि वो cadaver निंग का ही है और वो अपनी पूरी जान लगा के उन लोगों का पीछा करती है, पर एंड में माई को पता चलता है कि वो cadaver निंग का नहीं किसी और का है। अब माई को समझ नहीं आता कि वो क्या करे और वो जाती है हेड टीचर के पास सब कुछ सच बताने के लिए। माई हेड टीचर को पिछले साल का सच बताना स्टार्ट करती है, पर हेड टीचर माई को बीच में ही रोक देता है। हमें पता चलता है कि हेड टीचर ऑलरेडी सारी सच्चाई जानता है, पर वो यूनिवर्सिटी की रेपुटेशन को बचाने के लिए बिल्कुल शांत है और वो माई को भी डरा धमकाकर शांत कर देता है। अब माई हार मानकर घर में जाके लेट जाती है, पर तभी कमरे में फिर से निंग की आत्मा आ जाती है। निंग की आत्मा क्रॉल करके माई के ऊपर पहुंच जाती है और वो गुस्से में माई का गला दबाने लगती है। माई बचने के लिए एक फ्लावर वेस से स्पिरिट को मारती है और निंग वहां से गायब हो जाती है। कुछ देर बाद माई के कमरे में उनकी किराएदारनी नोई आती है, जिसने माई की चीखों को सुन लिया था। नोई एक पुलिस वाली होती है और जब उसे पता चलता है कि माई मेडिकल स्कूल में पढ़ाई कर रही है तो वो उसकी और उसकी एक दोस्त की काफ़ी ज़्यादा तारीफ करने लगती है। नोई बताती है कि वो हर रात काम से जब भी घर आती है तो वो माई और उसकी दोस्त को पढ़ाई करता हुआ देखती है और माई चौंक जाती है क्योंकि वो तो हर रात अकेली पढ़ाई करती थी और इसका मतलब निंग की आत्मा बहुत टाइम से माई के साथ रह रही है। अब कुछ देर बाद माई के पास आता है स्वाई नाम के एक आदमी का फोन और स्वाई असल में वही सिक्योरिटी गार्ड है जिसने तोस को मरने के बाद देखा था। स्वाई माई को बताता है कि प्रोफेसर प्रतीक एक कार एक्सीडेंट में मारा गया है और शायद ये सब कुछ निंग की आत्मा की वजह से हुआ है। इसके बाद माई जाती है स्वाई से मिलने के लिए और जब वो दोनों बात करते हैं तो सीन जाता है पास्ट में, क्योंकि स्वाई बताता है कि आखिरकार निंग के साथ क्या हुआ था। हमें पता चलता है कि तोस की मौत के बाद प्रोफेसर प्रतीक ने माई को बचाने के लिए तोस की बॉडी को cadaver की तरह यूज़ करने के लिए केमिकल वगैरह से भर दिया था और इस काम में स्वाई ने भी प्रतीक का साथ दिया था। और अब स्वाई बताता है कि आज भी तोस का cadaver कॉलेज के बेसमेंट में प्रिजर्व बॉक्स के अंदर रखा हुआ है। इसके बाद स्वाई बताता है कि तोस की लवर निंग को तोस की मौत के बारे में पता चल गया था और उसे प्रोफेसर प्रतीक पे शक हो गया था, पर इससे पहले निंग प्रोफेसर के खिलाफ कुछ भी कर पाती, प्रोफेसर ने निंग का गला घोटकर उसे बुरी तरह मार डाला। उसके बाद प्रोफेसर ने निंग के cadaver को भी केमिकल से भर के प्रिजर्व बॉक्स में डाल दिया और एक साल तक कुछ भी नहीं हुआ। पर कुछ दिनों पहले निंग के cadaver को कॉलेज में ऑटोप्सी के लिए निकाल लिया गया और क्योंकि निंग ने अपने शरीर को साइंस को दान नहीं किया था तो इसलिए उसकी आत्मा अपना बदला लेने के लिए वापस लौट आई।
ये जानने के बाद माई स्वाई से इस बात का सॉल्यूशन पूछती है और स्वाई बताता है कि उन्हें प्रिजर्व बॉक्स में से तोस और निंग के cadaver को निकालना होगा और उनके हाथों को बांधकर उनका अंतिम संस्कार करना होगा। और ये काम करने के लिए वो दोनों पहुंचते हैं सीधा कॉलेज में। कॉलेज पहुंचकर वो दोनों cadaver वाले रूम में पहुंचते हैं, जहां पे स्वाई निंग के प्रिजर्व बॉक्स को खोलता है। माई cadaver उठाने वाली मशीन को चालू करती है और स्वाई निंग के cadaver को बॉक्स से बाहर निकाल लेता है, पर अचानक ही स्वाई वहां से गायब हो जाता है। माई स्वाई को इधर उधर ढूंढने लगती है और तभी वहां पे आ जाता है प्रोफेसर प्रतीक और हम लोग समझ जाते हैं कि ये सब कुछ प्रोफेसर प्रतीक की चाल थी माई को पकड़ने के लिए, ताकि वो किसी को भी सच ना बता सके। ये बात माई को भी समझ आ जाती है और प्रोफेसर का प्लान था माई को मारने का, और अब वो माई को पकड़कर उसका गला घोटने लगता है। इस काम में स्वाई भी प्रतीक के साथ मिला हुआ था और अब वो सामने आके माई को मारने के लिए बढ़ता है। उस टाइम पे माई स्वाई के पेट में एक लात मारती है और वहां से प्रिजर्व बॉक्स पे चढ़ते हुए भागती है, पर प्रोफेसर माई को पकड़कर उसका गला फिर से घोटने लगता है। अब तभी माई को निंग की आत्मा पोजेस कर लेती है और डर के मारे प्रोफेसर cadaver वाले केमिकल के अंदर ही गिर जाता है। पोजेस्ड माई प्रतीक को केमिकल से बाहर नहीं निकलने देती और प्रतीक cadaver के साथ ही बुरी तरह मारा जाता है और ये सब कुछ देखकर सिवाई के होश उड़ जाते हैं। अब अगले सीन में हमें माई को दिखाते हैं जो नॉर्मल हो गई थी और वो काफ़ी ज़्यादा खुश भी थी क्योंकि उसने निंग और तोस को प्रॉपर तरीके से दफन कर दिया था और सब कुछ उसकी लाइफ में ठीक हो गया था। और मूवी के लास्ट सीन में हम लोग प्रोफेसर प्रतीक को देख पाते हैं जिसके cadaver को अब कॉलेज में यूज़ किया जा रहा था और ये काम ज़रूर स्वाई और माई ने मिलके किया होगा और मूवी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो ये थी एक्सप्लेनेशन cadaver मूवी की और मुझे आशा है कि आप सभी को ये मूवी समझ आ गई होगी और मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके हमारा सपोर्ट ज़रूर करना। और अब मैं आप लोगों से मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।